गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे unit eight simplification of numerical expression. ठीक है, तो इसमें फर्स्ट ऑफ ऑल आपको एक रूल लर्न करना पड़ेगा। आपको डी मास पहले डिवीज़न को सॉल्व करना है, मल्टीप्लिकेशन को, एडिशन को, सब्ट्रैक्शन को। डी फॉर डिवीज़न, ये देखो डिवीज़न पहले फर्स्ट, अगर आपको एक बहुत बड़ी इक्वेशन दे रखी है उसको सोल्व करने के लिए कहा है, पहले डिवीज़न को सोल्व करोगे, secondly multiplication, then addition and then subtraction. तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, आपको क्या कह रहा है, simplify the following numerical expression, three multiply two plus eight minus six. Sorry, first part है आपका three multiply two plus eight minus five. अब इसमें क्या होगा बेटा, आपको इन क्वेश्चंस को सोल्व करने के लिए देखो यहाँ मल्टीप्लाई भी है, एडिशन भी है, सब्ट्रैक्शन भी है, तो इसके लिए हम कौन सा रूल लगाएंगे, डी मास रूल लगाएंगे। मतलब पहले डिवीज़न, डिवीज़न यहाँ नहीं है तो नहीं है, मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन इन दोनों के बीच में है, पहले इन दोनों को सोल्व करेंगे। कर दिया, three two the six plus eight as it is उतारा, प्लस माइनस फाइव, ये हो गया। अब वो कह रहा है डिवीज मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन के बाद एडिशन, तो इन दोनों के एडिशन, इन दोनों की एडिशन क्या होगी, सिक्स और एट कितने होते हैं, फोर्टीन, ठीक है, माइनस का फाइव कितना हो गया, फोर्टीन माइनस फाइव कितना हो गया, नाइन, ठीक है। देन सेकंड पार्ट है, यानी कि बी पार्ट है आपका, उसमें क्या है, eighteen plus four multiply six divided by two minus nine. तो इसमें हम डी मास रूल लगाना है, तो डी मतलब डिवीज़न, फर्स्टली आपको ये सोल्व करना है, तो बाकी सारा एज इट इज़ उतारना है। तो देखो एटीन आपने एज इट इज़ उतार लिया, प्लस फोर मल्टीप्लाई का symbol as it is, six को डिवाइड करोगे टू से तो कितना आता है बेटा, three minus nine. Then division अगर आपने सोल्व कर ली, देन उसके बाद क्या करोगे, मल्टीप्लिकेशन, एम है, मल्टीप्लिकेशन इन दोनों का करोगे, फोर थ्री दा कितना होता है बेटा, ट्वेल्व माइनस नाइन, ये सेकंड स्टेप किया। थर्ड, थर्ड स्टेप क्या करा है, एडिशन को सोल्व करो। एडिशन को, एडिशन को जब आप सोल्व करते हो, एट कितना होगा, थर्टी आ जाएगा, thirty minus nine, thirty minus nine कितना होता है बेटा, ट्वेंटी वन, ठीक है। सेम सी पार्ट है आपका, उसमें सी पार्ट में क्या करना है आपको, fourteen plus twenty eight divided by seven into three ये है। तो फर्स्ट डिवाइड डिवीज़न को सॉल्व करोगे, आप कहोगे फर्स्टली मैं डिवीज़न को सॉल्व कर रहा हूँ या कर रही हूँ। फोर्टीन प्लस ट्वेंटी एट को सेवन से डिवाइड करोगे कितना आएगा, फोर आ जाएगा बेटा। Four multiply three minus seventeen. Then आप मल्टीप्लिकेशन, इन दोनों की मल्टीप्लिकेशन सेकंड स्टेप क्या होगा, मल्टीप्लाई को सोल्व करोगे। Fourteen plus four three the twelve minus seventeen. Then next step क्या होगा, आपको एडिशन को सॉल्व करना है, ट्वेंटी सिक्स माइनस सेवनटीन। तो इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, नाइन। ठीक है, then D part eighteen minus two multiply ten divided by two plus three. वही फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या करेंगे, डिवीज़न को सॉल्व करेंगे। एटीन माइनस टू मल्टीप्लाई ऐसे टेन को डिवाइड करोगे टू से कितना होगा, फाइव प्लस टू। Then आपको क्या कह रहा है, मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई इन दोनों के बीच में है, मल्टीप्लाई को सॉल्व करोगे two five the ten plus two. Then next में क्या कह रहा है, एडिशन को सॉल्व करना है, तो एडिशन इनके बीच में है एटीन। अब देखो एटीन, अब एडिशन को कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ माइनस टेन है और यहाँ प्लस टू है, तो माइनस टेन प्लस टू कितना हो गया, माइनस एट हो जाएगा, माइनस एट। तो आपका आंसर जो आ जाएगा वो कितना आ जाएगा बेटा, टेन आ जाएगा। ठीक है, ई पार्ट है, ई पार्ट देखिए twenty five divided by five multiply eight plus six minus twelve. तो इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करोगे, पहले डिवीजन को सॉल्व करना है, ट्वेंटी फाइव को फाइव से डिवाइड करोगे फाइव आ जाएगा, मल्टीप्लाई एट प्लस सिक्स ये ट्वेल्व। सेकंड स्टेप में क्या कहता है, मल्टीप्लिकेशन को सॉल्व करो, तो कितना है second step, four eight the forty plus six minus twelve. Then वो क्या कहता है, एडिशन को सॉल्व करो, तो forty plus six forty six, then twelve. Forty six में से बेटा ट्वेल्व गए कितना होगा, सिक्स में से टू गए फोर, फोर में से वन गया थ्री, तो थर्टी फोर हो गया। ठीक है, देन एफ पार्ट है, थर्टी फोर आपका इसका आंसर आ गया। देन एफ पार्ट है, एफ पार्ट में देखो क्या है, twenty seven minus nine plus four into five. तो देखिए twenty seven minus nine plus four into ये है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे तो डिवाइड है नहीं, देन डिवाइड के बाद क्या होता था, मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन को सोल्व करो, twenty seven minus nine four five the twenty कर दिया। वो सेकेंडली स्टेप ने क्या कहता था कि एडिशन को सोल्व करो, तो एडिशन किसमें है, नाइनटीन, नाइन प्लस ट्वेंटी, तो ये क्या आएगा ट्वेंटी सेवन, इसमें से नाइन में से, अ, ट्वेंटी में से नाइन गए कितने होते हैं, बोलो। ट्वेंटी में से अगर हम नाइन करेंगे तो टेन में से वन गए, नाइन गए, वन और वन, इलेवन हो जाएगा, प्लस का इलेवन हो जाएगा, ठीक है। सोल्व करो, seven one eight two three, thirty eight. F का जो आंसर है आपका थर्टी एट है। जी पार्ट है, तो देखिए seventeen multiply three plus twenty one by ये eight into sixty. Then H part भी हम एक बार नोट डाउन कर लेते हैं। Twenty seven minus forty two divided by three plus sixty. तो फर्स्ट ऑफ ऑल डिवीज़न को सॉल्व करना है, तो डिवीज़न को सॉल्व जब हम करेंगे तो एट्टी वन को डिवाइड करना है नाइन से, तो नाइन की नाइन आ जाएगा, plus nine minus sixty. Then आपको क्या करना है, मल्टीप्लिकेशन सॉल्व करते हैं। सेवनटीन थ्री दा कितना होता है, fifty one plus nine into sixty, fifty one. Then addition solve करते हैं, तो ये क्या हो गया, सिक्सटी इंटू सिक्सटी, देन आपका आंसर आ गया ज़ीरो, ठीक है। सेम ये क्वेश्चन इसमें डिवीज़न को सॉल्व करो, twenty seven as it is, division three को डिवाइड करना है फोर्टी टू से, थ्री वन दा थ्री, थ्री फोर दा, तो आपके पास फोर्टीन प्लस सिक्स आ गया। देन आपके पास क्या कहते हैं, एडिशन को सोल्व करो, तो सिक्सटीन माइनस फोर्टीन कितना हो गया, टू, तो ये आपका आंसर जो आएगा ट्वेंटी फाइव, ठीक है, ट्वेंटी सॉरी बेटा ये देखिए फोर्टीन है, ये बड़ी डिजिट के सामने किस चीज़ का है, प्लस का, तो प्लस ये ट्वेंटी नाइन आ जाएगा। ट्वेंटी सेवन प्लस टू कितना होगा बेटा, ट्वेंटी नाइन। देन हम we move to worksheet two. Good morning students, देखिए ये भी जो क्वेश्चंस हैं seven by eight minus three by eight plus five by eight है, वर्कशीट है, वो भी डी मास रूल के अकॉर्डिंग करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इनका क्या करेंगे, एडिशन करेंगे। तो एडिशन में देखो minus three by eight plus five by eight, देखो डिनोमिनेटर आपका सेम है, फाइव में से थ्री गए कितना हो गया two, seven by eight plus two by eight, फिर ऐड करोगे तो आपका बेटा आंसर जो हो जाएगा इसका आ जाएगा नाइन बाई एट, ठीक है, नाइन बाई एट है। अगर आपको इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन की फॉर्म में लिखना है तो देन आप कैसे लिखोगे, eight divided by nine, eight one the eight, ये one by one by eight आ जाएगा, ठीक है। अगर आपने आंसर मैच करना है तो आपका ये आंसर होगा, ठीक है। देन आपका बी पार्ट है, ठीक है, उसके बाद है आपका बी पार्ट है one by two plus three by ten divided by three by five. तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, डी मास्क रूल के अकॉर्डिंग आपको डिवीज़न को सोल्व करना है। तो डिवीज़न जब आपने सोल्व की थी तब हम क्या करते थे, ये जो यहाँ पर ब्रैकेट में लिखा होता था, लेफ्ट हैंड साइड में लिखा होता था, वो हम एज इट इज़ लिखते थे, ठीक है, एज इट इज़ लिखते थे। और जो यहाँ पर लिखा होता था मतलब डिवाइड के राइट हैंड साइड में लिखा होता था उसका रेसिप्रोकल करते थे। जैसे थ्री बाय फाइव है, थ्री बाय फाइव का क्या होता था, five by three and then multiply करते थे। ठीक है, अब यहाँ पर क्वेश्चन आ गया one by two plus three by ten into five by three, तो इसमें प्लस और मल्टीप्लिकेशन है, तो क्या सोल्व करेंगे, मल्टीप्लिकेशन पहले सोल्व करेंगे। तो सेकंड स्टेप में ये होगा, मल्टीप्लिकेशन सोल्व करो। थ्री फाइव दा कितना हो गया, न्यूमिनेटर को न्यूमिनेटर के साथ, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर के साथ, थ्री फाइव दा फिफ्टीन, थ्री टेन दा थर्टी। तो देखो ये फिफ्टीन के टेबल पे कट रहा है, कैसे, fifteen one the fifteen, fifteen to the thirty, तो वन बाई टू और टू, इसमें क्या होगा, टू टू सेम है, टू आपका यहाँ पे एलसीएम आएगा, वन वन कितना हो गया, टू इंटू टू क्या हो गया आपका बेटा आंसर जो होगा बी पार्ट का आपका आंसर आ जाएगा वन। देन हम करते हैं सी पार्ट। तो सी पार्ट है बेटा, ये आपको मिक्स्ड फ्रैक्शन में दिया हुआ है, पहले मिक्स्ड फ्रैक्शन को सोल्व करना है। Two one by two plus three one by eight plus one one by four plus one one by four. Sorry, ये जो सिंबल है बेटा ये है डिवाइड का, ठीक है, डिवाइड क्या है, पहले मिक्स्ड फ्रैक्शन को सोल्व करो, टू को टू से मल्टीप्लाई करो, फोर आ गया, जो चीज़ आई है उसमें कितना ऐड कर दो, वन, तो two to the four, four और वन कितना हो गया, five by two, plus eight three the twenty four, twenty four और one twenty five by eight, plus four one the four, four और वन कितने हो गए, five by four, four one the four, one five by four. तो हमें क्या है, सबसे पहले डिवीज़न को सोल्व करना है, डीमास रूल लगाएंगे, five by two as it is plus twenty five by eight, five by four है, फाइव बाई फोर को हम क्या लिख सकते हैं, पहले इनका रेसिप्रोकल करेंगे, four by five then multiplication, ठीक है, इसको फिर मल्टीप्लिकेशन क्या है, एडिशन मल्टीप्लिकेशन एडिशन। तो सबसे पहले हम क्या सोल्व करेंगे, मल्टीप्लिकेशन सोल्व करेंगे, five by two twenty five four the hundred होता है, एट फाइव दा फोर्टी होगा, जीरो से जीरो ये कैंसिल हो जाएगा, जीरो से जीरो कैंसिल होगी। क्या टेन और फोर एक टेबल पे जाते हैं? हाँ जी, किसके, two to the four, two five the, plus five by four. तो आपके पास ये आ जाएगा five by two plus five by two plus five by four. अब इनका हमें क्या लेना होगा, एलसीएम। एलसीएम लो, देखो टू टू फोर है, तो क्या ये same table two two four किसके टेबल पे जाते हैं, टू के टेबल पे, टू के टेबल पे किया, टू के टेबल पे टू किस नंबर पे जाता है, वन नंबर पे, टू के टेबल पे टू किस नंबर पे जाता है, वन पे, टू के टेबल में टू किस नंबर जाता, जाता है, टू के। तो अब फिर वही टू, क्या टू टू द फोर, हमारा जो एलसीएम आ गया फोर, टू को फोर से डिवाइड करो कितना आएगा, टू को डिवाइड करो फोर से तो टू आ रहा है आपको, जो ये टू आया है उसको फाइव से क्या करना है, multiply, two five the ten, then वही टू को टू फोर से करोगे टू आ जाएगा, फिर वही फाइव टेन आ जाएगा। फोर को फोर से डिवाइड करोगे, वन वन को मल्टीप्लाई करो फाइव से, तो कितना है? टेन और टेन कितने होते हैं? ट्वेंटी ट्वेंटी और आ, कितने हो गए? ट्वेंटी और फाइव कितने हो गए? Twenty five by four. Then अगर आपको आंसर मैच करना है देन वही करो, फोर को डिवाइड करो, फोर आंसर में क्या है? मिक्स्ड फ्रैक्शन की फॉर्म में दे रखा है, मिक्स्ड फ्रैक्शन की फॉर्म में दे रखा है तो देखो फोर सेवन नहीं जाता, four one the four, four two the eight, four three the twelve, four five the twenty, four six the twenty four पे जाएगा, ट्वेंटी फोर हो गया, वन आ गया। तो ये देखो इसकी मिक्स्ड फ्रैक्शन करोगे तो ये क्या है, क्या रेशो, मतलब ये आ जाएगी जो यहाँ पर है ये सिक्स वन बाय फोर आपका आंसर आ जाएगा। देन हम मूव करते हैं कौन से पार्ट की तरफ, डी पार्ट की तरफ। डी पार्ट है five by eight divided by three by four minus one by two one one by two. तो पहले तो मिक्स्ड फ्रैक्शन को सॉल्व करना है, five by eight divided by three by four one by two multiply two one the two और थ्री बाय टू। अब यहाँ पे क्या करते हैं, सबसे पहले डी मास रूल लगाते हैं, डिवाइड को सॉल्व करते हैं। Five by eight as it is, divide क्या है इसका क्या करेंगे, रेसिप्रोकल करेंगे, ये हो गया, कितना सिंबल आ जाएगा मल्टीप्लाई का, one by two minus equal to sorry sorry multiplication three by two. तो हमारे पास क्या आएगा, five by two multiply four by three one by two into three by two, ये आ गया। तो देन हमारे पास रूल क्या है, मल्टीप्लिकेशन को सोल्व करना। एक मल्टीप्लिकेशन है, सब्ट्रैक्शन है, देन मल्टीप्लिकेशन है। तो दोनों से इस स्टेप में क्या करेंगे, दोनों की मल्टीप्लिकेशन को सोल्व करेंगे। फाइव फोर था ट्वेंटी, एट थ्री था कितना होता है ट्वेंटी फोर, माइनस का symbol as it is, three one the three, two two the four. फिर क्या करेंगे, देखो ट्वेंटी और ट्वेंटी फोर क्या एक टेबल पे जाते हैं, यस, फोर फाइव the twenty, four six the twenty four, तो five by six minus three by four. फिर वही एलसीएम लेंगे, इनको सब्ट्रैक्शन हमें करनी नहीं आती तो इसलिए हम क्या लेंगे, मैंने आपको लास्ट चैप्टर में भी करवाया हुआ है, क्या लेंगे एलसीएम सिक्स और फोर का। तो देखो सिक्स और फोर क्या सेम टेबल पे जाते हैं, हाँ जी, किसके टेबल पे जाते हैं, टू के, टू के टेबल पे जाते हैं। टू के टेबल पे सिक्स किस नंबर पे आता है, थ्री पे। टू के टेबल पे फोर किस नंबर पे आता है, टू पे। देन हम टू का टेबल लेंगे, टू के टेबल पे क्या थ्री आता है, नहीं, तो थ्री एज इट इज उतार देंगे, ठीक है। थ्री के टेबल पे ये हो जाएगा as it is, two two the four, four three the twelve, तो आपका आंसर जो होगा ये सॉरी एलसीएम जो है ट्वेल्व आ गया।
ठीक है, सिक्स को डिवाइड करो ट्वेल्व से, कितना आता है बेटा? टू। टू को किससे मल्टीप्लाई करनी है? फाइव से। Two five the ten minus as it is four के टेबल पे ट्वेल्व आता है, यस, किस नंबर पे? थ्री, थ्री थ्री द नाइन, तो आपका जो आंसर आ जाएगा वन बाय ट्वेल्व आ जाएगा। ठीक है, वन बाय ट्वेल्व है। देन ई पार्ट है, ई पार्ट में भी क्वेश्चन देखो, ई पार्ट क्या दे रखा है? Two by five multiply five by six divide by two by three plus five by twelve. वही है, डी मास रूल आप अप्लाई करेंगे। तो डी मास रूल क्या कहता है कि पहले आपको डिवीज़न को सोल्व करना है, तो two by five, five by six as it is करोगे। अब टू बाई थ्री है, यहाँ पर है, इसका रेसिप्रोकल करेंगे, थ्री बाई टू, डिवाइड का सिंबल होगा तो मल्टीप्लाई आ जाएगा इसके केस में, प्लस ये हो गया। अब अगला क्या कहता है, डी मास रूल में क्या कहता है, मल्टीप्लीकेशन को सोल्व करो। तो देखो मैंने टू फाइव द टेन, फाइव सिक्स the thirty, then again multiplication है, अगेन मल्टीप्लीकेशन को सोल्व कीजिए, thirty sixty, ten three the thirty, three to the thirty two the sixty, cut गया, थ्री वन द थ्री, थ्री टू the one by two plus five by twelve, one by two और फाइव बाई ट्वेल्व का एलसीएम लो, मतलब टू और ट्वेल्व का एलसीएम लो, तो लोगे क्या एक टेबल पे जाते हैं? हाँ जी, टू वन द टू, टू सिक्स द, फिर सीधा डायरेक्ट सिक्स के टेबल पे ही कर दो क्योंकि सिक्स ही है अकेला, तो सिक्स टू द ट्वेल्व, आपका एलसीएम जो आ गया ट्वेल्व, ट्वेल्व टू के टेबल में ट्वेल्व किस नंबर पे आता है? सिक्स, तो सिक्स वन द सिक्स, वही as it is eleven by twelve, आपका जो सिक्स और, अ, फाइव जो हो गए आपका इलेवन बाय ट्वेल्व आ जाएगा। देन अगेन नेक्स्ट जो पार्ट है वो है आपका एफ पार्ट। तो एफ पार्ट में देखो सारा का सारा आपका जो क्वेश्चन है मिक्स्ड फ्रैक्शन में दे रखा है, तो उसको पहले सिंपल फ्रैक्शन में ब्रेक करोगे, देन आप उसको सोल्व करोगे। तो सबसे पहले क्या है क्वेश्चन देखिए, फोर टू द एट, एट और वन कितना हो गया nine by two, three to the six, six और वन कितना हो गया seven by two, divided by seven by twelve minus one by two. DMAS rule है तो डीमास रूल के अकॉर्डिंग हमें पहले डिवीज़न सोल्व करनी है। तो देखो बेटा डिवीज़न यहाँ पे भी शो हो रही है, डिवीज़न यहाँ पे भी है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं ये वाली डिवीज़न को सोल्व कर रही हूँ। तो नाइन बाई टू है plus seven by two as it is, ये पहले इसका रेसिप्रोकल करूँगी सेवन बाई ट्वेल्व का, तो ट्वेल्व बाई सेवन होगा, देन मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई का सिंबल लगा दूंगी, then minus one by two है। अब मैं इसको कैसे, इसका क्या है रेसिप्रोकल होगा one by two, then multiplication का सिंबल। नेक्स्ट क्या कहता है कि डी मास रूल के अकॉर्डिंग क्या सोल्व करनी है, मल्टीप्लिकेशन को सोल्व करना है। तो मल्टीप्लिकेशन को सोल्व कीजिए, देखिए ट्वेल्व सेवन का कितना होता है एट्टी फोर, टू सेवन द फोर्टीन, minus one by one one the one, two to the four, ये हो गया। देखो यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर देखिए फोर्टीन के टेबल पे एट्टी फोर जाता है, किस नंबर पे जाता है? सिक्स पे, ठीक है। ये हो गया, नाइन बाई टू नहीं जाएगा, nine by two plus six one by four, इनका क्या लेना है आपको? एलसीएम, वही लो टू और four as it is, two one the two, two two the four, क्या हो गया? टू टू द फोर आ जाएगा, फोर, टू को फोर से डिवाइड करो टू आ जाएगा, टू को नाइन से मल्टीप्लाई करोगे एटीन, वन को फोर से करोगे फोर आएगा, four six the twenty four minus one. पहले इनको एडिशन को सोल्व करते हैं, बोडमास क्या कहता है? एडिशन को सोल्व करो, एट और फोर कितने होते हैं बेटा? ट्वेल्व हो गए, ठीक है, हो गए two three four, forty two minus one by ये, तो आपका आंसर जो होगा वो forty three by forty two minus one कितना हो गया? फोर्टी वन बाय फोर हो जाएगा। अगर आपने मिक्स्ड, आपने आंसर मैच करना है तो फोर के टेबल से आप ऐसे करो, वही फोर्टी वन कैसे होगा, यहाँ पर आपका कितना आएगा, किसके जाएगा, यहाँ पर किसके, वन के, वन के बाद फिर किस पे जाएगा, यहाँ पर अगर आप इसका मिक्स्ड फ्रैक्शन ब्रेक करोगे ten by one by four हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर इसका जो होगा फोर वन द फोर, इसके टेबल पे नहीं जाता तो ये ज़ीरो, तो आपका कितना हो जाएगा वन टेन बाय ये चीज़ हो जाएगी। Then we move to worksheet three.